केजे सर के हाथों में कडेट्स का भविश्य है कडेट्स के लिए केजे सर एक खत्रा है पर उनका एक रूप और भी है जो वो कभी दिखाते नहीं मैं अमरित्सर के पास एक छोटे से गाउं से हूँ और मुझे मेरे माबाप ने बहुत कटनाईयों से पढ़ाया और लिखाया मेरे साथ एक दुरघटना हुई थी 2009 में मेरा बेटा दुनिया से चला गया था तो मैंने सर्विस छोड़ दी थी जिसके लिए कमा रहे हो वो तो है ही नहीं तो आप सर्विस करके क्या करेंगे मैं बहुत परिशान था मैं एक महीने बाद आफिस पहाँ जाए 73 AEC कोर्स पास आउट होने वाला था उन बच्चों ने मुझसे एक ही बात कही थी सर परेड अच्छी नहीं हो रही आप आजाईए आप खड़े रही है आपका एक बेटा गया है ना पर हम आपके साथ खड़े हैं उन 45 बच्चों ने मुझे मेरे पैरों पर फिर खड़ा किया और तब से मैंने खुद को बदल दिया अब यहीं मेरा परिवार है यहीं मेरे बच्चे ट्रेनिंग के दोरान मैं उनसे सक्ती बरतूँगा पर मेरे दिल में उनके लिए खास जगा है हमें उनका एक और रूप भी देखने को मिला वो हमारे लिए एक फादर फिगर जैसे हैं जब ही किसी को चोट लगती है तो सबसे पहले वही मदद करने आते हैं और हमसे कहते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा वो हमेशा कहते हैं कि चोट लगनी भी ज़रूरी है और यही चोट तुम्हें मजबूत बनाएगी ट्रेनिंग के दिनों से उनका मूड वक्त और हालात देकर बदलता रहता है कभी वो बहुत ही सक्त रहते हैं तो कभी एकदम ही नरम जब वो हमें कोई एक्सराइज करवाते हैं तो हमारी हालत खराब हो जाती है क्योंकि हमें सब कुछ एकदम पॉफेक्ट करना होता है वो हमें सोल्जर्स की तरह ट्रेन करते हैं प्यार से कोई भी आदमी किसी को बना नहीं पाता यह आप टो भी वरी टाफ एर फोर्स अकाडेमी में स्टेट जीरो कडेट मुदित अपनी जिंदगी के सबसे कठिन साथ दिनों से गुजर रहा है अब कैम्प हावर्ड में उसका सबसे कड़ी चनौती का सामना करने का वक्त आ गया है यह पोरे दिन का इंटर स्कॉर्डन कॉंपटिशन है चारो स्कॉर्डन, एक्वीनो, ब्रार, कात्रे और चिटनिस को तीन जहंडे खोजने हैं और जहां से शुरू किया है वहीं वापस आना है जो स्कॉर्डन पहले वापस आएगा वो जीतेगा यह साथ हजार एकड में फैले होए कैम्पस में एक ट्रेजर हांट है हर स्कॉर्डन को एक मैप और कम्पस दिया गया है और पहले जहंडे तक पहुँचने के लिए स्कॉर्डन को निर्देश भी दिये गए हैं जहां पहला जहंडा मिलेगा, वहाँ दूसरे तक पहुँचने का हिंट होगा और दूसरे के पास तीसरे का मुद्ध अपने स्कॉर्डन का लीडर है अगर वो गलत हुआ तो कात्रे स्कॉर्डन हार जाएगा खेल अब शुरू होता है इसमें कोई भी मजबूत या कमजोर नहीं, सब बराबर है ध्यान रहे कि सब साथ में होने चाहिए अगर किसी ने भी हार मानी तो दो मार्क्स काट लिए जाएंगे मुद्ध के पास जो मैप है वो सेवन्टीज में बना था तब से लेके अब तक इस इलाके में काफी बदलावा चुके हैं जो मुद्ध के रास्ते का रोडा बन रहे हैं जंडा कहीं आसपास ही है पर मैप और कमपस दोनों अलग दिशा में जाने को कह रहे हैं मुद्ध का स्कौडरन भटक चुका है बाकी स्कौडरन को उनका पहला जंडा मिल चुका है मुद्ध ने डिसाइड किया कि उसका स्कौडरन तीन गुटों में बटेगा और तीन अलग-अलग दिशाओं में जाकर खोजेगा और उसका ये प्लान काम्याब हुआ पहला जंडा मिल गया पहले जंडे तक पहुँचने के बाद कडेट्स को सांस लेने के लिए डेड़ मिनिट मिलते हैं उसके बाद उनको आगे बढ़ना है पर मुद्ध का स्कौडरन इस सुविधा का लाब नहीं उठा सकता वो पहले से ही पीछे है गर्मी बहुत ज्यादा है और 20 किलो मीटर तक बिना कुछ खाए पिए भागनी से कडेट्स की हालत खराब हो रही है मुद्ध का स्कौडरन पहले के मुकाबले दूसरे और तीसरे जंडे तक जल्दी पहुँच गया उन्होंने बरबाद हुए वक्त की भरपाई कर ली कॉम्पटेशन शुरू हुए पांच घंटे हो चुके हैं कुछ कडेट्स डी हाइडरेटिड हैं तो कुछ को चोटें भी लगी हैं पर मुदित के स्कौडरन को बहुत करीब से टकर दे रहा है ब्रार स्कौडरन अब आखरी जंडे से फिनिश लाइन तक पहुँचने की रेस है अगर फिनिश लाइन तक पहले नहीं पहुँचे तो सारी मेहनत सारी तकलीफें बेकार जाएंगी मुदित ब्रार स्कौडरन को फिनिश लाइन के पहुचते हुए साफ देख सकता है अब एकी चीज हमें जिता सकती थी वो थी हमारी विल पावर मुदित के स्कौडरन ने अपनी जान लगा दी और आखिरकार ब्रार स्कौडरन से एक मिनिट पहले पहुची गए इंस्ट्रक्टर ने फाइनल काउंटिंग की और कात्रे स्कौडरन को विजेता घोशित किया कैंप हावर्ड में कडेट्स का ये सफर काफी इमोशनल रहा उन्होंने काफी उतार चड़ाव देखे ठकान और गर्मी जेली चोटे भी खाईं पर इस दौरान ये एक दूसरे के काफी करीब आ गए जीत के नाम में इन्हें ये मज़ेदार शावर दिया जा रहा है जीत का जश्न मनाते हुए कडेट्स का उत्साहा देखते ही बनता है जीत की खुशी में हमारी सारी ठकान और दर्द गायब हो गया था और जब हमें पानी से नहलाए गया तब तो समझो मज़ा ही आ गया मैं बहुत ज्यादा खुश था जाओ झालर जाई तो समझो मनाते है जो जाफ खुश आपडर खुश जाओी में हमें पानी से था, जाफ बहुत है जाँ मैं पानी से बनता है झालर देए, जामाते है